Hello students, welcome back our channel S R study solution. आज की इस वीडियो में हम Philip Sidney के जो Astrophil and Stella है उसकी थीम के बारे में जानेंगे। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन ये किस किसी भी प्रकार से आ सकता है, the major themes in Sidney's Astrophil and Stella, या फिर क्वेश्चन ये भी आ सकता है write a critical appreciation of Sidney's Astrophil and Stella. तो इन दोनों क्वेश्चनों का आंसर आपको ये एक ही लिखना है जो हम अब आपको करवाएंगे। सबसे पहले हमें लिखना है एलिमेंट्स ऑफ ऑटोबायोग्राफी, यानी कि आत्मकथा के तत्व। Sidney's Astrophil and Stella was published in 1591। Sidney की जो Astrophil and Stella है वो 1591 में पब्लिश्ड हुई। Then in 1598 Sidney's sister got it published in its entirely. फिर सन 1598 में सिडनी की बहन ने इसे संपूर्ण रूप में प्रकाशित करवाया। फ्रॉम the very beginning, यानी कि बहुत पहले की शुरुआत से, these sonnets were considered autobiographies. In sonnets को आत्मकथा माना गया। Astrophil the character in the sonnet, जो Astrophil करेक्टर है सोनेट में, is very similar to Sidney, Sidney से बिल्कुल मिलता जुलता है। People assumed Stella's character to be Lady Rich, whose real name was Penelope Devereux, यानी कि लोगों ने Stella के पात्र को लेडी रिच ही माना, जिनका वास्तविक नाम था Penelope Devereux, whose real name was Penelope Devereux and who was the daughter of the Earl of Essex, और जो अर्ल ऑफ एसेक्स की बेटी थी। फिर सेकंड पॉइंट आता है हमारा ए ट्रेजिक लव स्टोरी, एक दुखद प्रेम कथा। Astrophil and Stella is a tragic love story. जो Astrophil and Stella है वो एक दुखद प्रेम कथा है। The characters in a tragic event are taken from real life. एक दुख भरी घटना के पात्र वास्तविक जीवन से लिए जाते हैं। While their action are not real, जबकि उनकी जो क्रियाएं हैं वो वास्तविक नहीं होते। The basic difference between a tragedy and a comedy is that the characters in a comedy are fictional. दुखद घटना और हास्य घटना में यही मूलभूत अंतर है कि हास्य लेख में पात्र काल्पनिक होते हैं।
Sidney has used human literature theory in his literature. Sidney ने अपने साहित्य में मानवीय साहित्य का जो सिद्धांत है उसका प्रयोग किया है। He has written a true love story by taking real characters and adding imagination. He has written a true love story. उसने एक सत्य प्रेम कथा लिखी है बाय टेकिंग रियल कैरेक्टर्स, वास्तविक पात्रों को लेकर, एंड एडिंग इमेजिनेशंस, और कल्पनाओं को जोड़कर उसने एक सत्य प्रेम कहानी लिखी है। This was lacking in Elizabethan poetry. इस बात की जो एलिजाबेथन काव्य है उसमें कमी थी। फिर है love not at first sight. In the first sonnet the poet has not given the poem the form of a love poem. यानी कि पहले सोनेट में कवि ने कविता को एक प्रेम काव्य का रूप नहीं दिया है। It is a rebellious sonnet as it breaks the principle of love at first sight. यह एक विद्रोही सोनेट है। क्यों है विद्रोही सोनेट, इसका भी जवाब जान लेते हैं। As it breaks the principle of love at first sight, क्योंकि इसने प्रिंसिपल को तोड़ा है, सिद्धांत को तोड़ा है। कौन से सिद्धांत को? लव एट फर्स्ट साइट वाले सिद्धांत को इसने तोड़ा है। लव एट फर्स्ट साइट यानी कि प्रेम पहली नज़र में। Astrophil's love is real. Astrophil का प्रेम रियल है, वास्तविक है। Not literary and grows slowly. साहित्यिक नहीं है और धीरे धीरे पनपता है। Astrophil accepts love unwillingly. Astrophil प्रेम को न चाहते हुए भी अपनाता है। He writes his poems just so that he can convince himself that love is a good thing no matter what. यानी कि वह अपनी कविताएँ सिर्फ इसलिए लिखता है ताकि वह अपने आप को समझा सके कि चाहे कुछ भी हो, प्रेम अच्छी चीज़ है। He is satisfied to see Stella's face. वह Stella के चेहरे को देखकर ही संतुष्ट है। He uses nature to describe it. उसका वर्णन करने के लिए वह प्रकृति का सहारा लेता है। एज डज एरिस्टोटल, जैसा कि एरिस्टोटल भी करता है।
In this he is with Aristotle and not with Horace. इस बात में वह एरिस्टोटल के साथ है, होरेस के साथ नहीं। In sonnet 15 he scoffs at other poets for describing the miseries their heroes. Sonnet 15 में वह दूसरे कवियों पर उपहास करता है कि वह अपने नायकों के दुखों का वर्णन ही करते रहते हैं। In sonnet 6 he scoffs at a form of poetry that combines Greek imagery. Sonnet 6 में वह कविता के उस रूप को जिसमें ग्रीक कल्पना को जोड़ा जाता है, एज जैसे लिविंग that's there bounds, इन पर वह उपहास करता है। Sidney's method is to poetic, sorry, Sidney's method is to poeticize simple facts. Sidney का तरीका है साधारण सच्चाई को काव्य के रूप में दर्शाना। नेक्स्ट स्लाइड में हमारा है नॉट एंटायरली कन्वेंशनल, यानी कि ना तो पूरी तरह से परंपरागत है और ना ही पूरी तरह से अपरंपरागत। It would be wrong to say that Sidney dislikes tradition in love poetry. ऐसा कहना गलत होगा कि सिडनी प्रेम काव्य में परंपरा को नापसंद करता है। In fact he uses many old incidents which are related to real love. वह वास्तव में कई पुरानी घटनाएँ जो कि वास्तविक प्रेम से जुड़ी है उनका प्रयोग करता है। Lovers get upset seeing the moon and spend sleepless nights. जो लवर हैं वो चाँद को देखकर परेशान होते हैं और निद्रा रहित रातें बिताते हैं, यानी कि उनको नींद ही नहीं आती। Sidney therefore writes on the moon and also on traditional matters. Sidney इसलिए चाँद पर और परंपरागत बातों पर भी लिखता है। Sidney draws a stereotypical picture of love compared to courtly poetry. राजदरबारी कविता की तुलना में सिडनी प्रेम का रूढ़िवादी चित्र खींचता है। A dichotomy between persistence and derision. Astrophil's debate with himself about love is a new thing in the present age.
वर्तमान युग में Astrophil का प्रेम के विषय में स्वयं से वाद विवाद एक नई बात है। He is torn between the demands of love and career. वह प्रेम और कैरियर की मांगों के बीच टूट गया है। But in the end he declares that loving Stella is the best logic. परंतु अंत में वह ऐलान करता है कि Stella से प्रेम करना सबसे सही तर्क है, लॉजिक है। नेक्स्ट स्लाइड है फिर Sidney introduces a friend who is the voice of a reason and prevents the boyfriend from meeting the girlfriend. यानी कि सिडनी एक मित्र को प्रस्तुत करता है जो कि तर्क की आवाज़ है और प्रेमी को प्रेमिका से मिला, मिलने से रोकता है। यानी कि जो सिडनी जो मित्र प्रस्तुत करता है वो प्रेमी और प्रेमिका से मिलने से रोकता है। In sonnet 14 this friend asks the lover to restrain his desire by the words of Ruvard. Sonnet 14 में यह मित्र रुवार्ड शब्दों द्वारा प्रेमी को अपनी इच्छा पर रोक लगाने को कहता है। In sonnet 21 he asks to read Plato so that love can be treated. Sonnet 21 में वह प्लेटो पढ़ने को कहता है ताकि प्रेम का इलाज हो सके। Astrophil says that true wisdom lies in a woman's face and in sonnet 51 he sends his friends back. Astrophil का कहना है कि स्त्री के चेहरे में ही सच्चा ज्ञान है और सोनेट इक्यावन में वह अपने मित्र को वापस भेज देता है। In sonnet 66, 67 and 69 Astrophil wins Stella's affections on the condition that they will not be married. Sonnet 66, 67 और 69 में Astrophil Stella का प्रेम जीत लेता है इस शर्त पर कि उनका विवाह नहीं होगा। They will be not married. In the next sonnet the fire of love intensifies and a physical relationship is established. अगले सोनेट में प्रेम की आग तीव्र हो जाती है और फिजिकल रिलेशनशिप स्थापित हो जाता है। When platonic love is not enough, जब प्लेटोनिक प्रेम काफ़ी नहीं रहता, He kisses Stella when he see her sleeping. He kisses Stella, वह Stella को किस कर देता है when he sees her sleeping, जब वह उसे सोते हुए देखता है। नेक्स्ट है फिर हमारा the next sonnet describes the memory of the kiss and the desires it awakens. जो नेक्स्ट सोनेट है उसमें डिस्क्राइब किया हुआ है, वर्णन किया हुआ है किसका, the memory of the kiss and the desires it awakens. जो मेमोरी है किसकी, यादें हैं किसकी, और जो इससे जागृत जो इच्छाएँ हैं उनका इसमें वर्णन किया गया है। Sonnet 83 is followed by a short sonnet. Sonnet 83 के बाद एक छोटा सा गीत है, सॉन्ग है। He reaches Stella's house. वह Stella के घर पहुंचता है। Stella is writing a letter and her mother is asleep. Stella Stella पत्र लिख रही है और उसकी माँ सोई हुई है। Stella says no to Astrophil's love interest. Then Astrophil says that he will die of grief. Then Stella gets angry. यानी कि Stella Astrophil के प्रेम के प्रयास में नहीं कहती है, यानी कि Stella का सॉरी Stella Astrophil के प्रेम के प्रयास को ठुकरा देती है, उसको ना कह देती है। Then Astrophil, तब Astrophil सेज that, कहता है कि he will die of grief, वह दुख से मर जाएगा। Then Stella gets angry, तब फिर जो Stella है वो एग्री हो जाती है, क्रोधित हो जाती है। There seems to be some contradiction in the literature. यहाँ साहित्य में कुछ विरोधाभास प्रतीत होता है। And Sidney's intentions are not understood, और सिडनी के इरादे भी समझ में नहीं आते। After sonnet 86 Sidney inserted 5 songs in a row. Sonnet 86 के बाद सिडनी ने लगातार 5 गीत डाल दिए। नेक्स्ट है फिर for the first time we get to see Stella as a main character. हमें पहली बार Stella एक मुख्य पात्र लगती है। Yet Astrophil's character dominates all. अभी तक Astrophil का पात्र ही सब पर हावी था।
She no longer appears to be the heroine of a stone hearted sonnet. वह अब एक पत्थर दिल सोनेट की नायिका प्रतीत नहीं होती। Here the second part ends. यहाँ पर दूसरा भाग भी समाप्त हो जाता है। थर्ड पार्ट में क्या होता है? In the last part there is a lot of desires and shortcomings. अंतिम भाग में बहुत सारी इच्छाओं और कमियों को दिखाया गया है। Astrophil's sorrow is described in sonnet 89. Sonnet 89 में Astrophil का दुख वर्णित है। In which happiness, sorrow, day and night are all. जिसमें खुशी, गम, दिन, रात सभी कुछ है। In sonnet 105, Astrophil catches a glimpse of Stella as she goes into the night in her carriage. Sonnet 105 में Stella रात को अपनी बग्घी में जाती है, तब Astrophil को उसकी एक झलक नजर आती है। कंक्लूजन में हम लिखेंगे, it is one of the best sonnet sequence in the history of English literature. कितने सोनेट्स हैं Astrophil and Stella में? 108 सोनेट्स हैं एंड 11 सॉन्ग्स हैं, उनको इंक्लूड्स किया गया है Astrophil and Stella में। तो ये हमारा Philip Sidney के Astrophil and Stella के थीम के ऊपर क्वेश्चन आंसर था। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। हमने पूरी कोशिश की है वीडियो को वेरी इजी सरल वे से बनाने की और आपको समझाने की। अब आपका काम रह गया है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप नए हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करना ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। Thank you, bye bye. फिर मिलेंगे ऐसी ही एक और वीडियो के साथ। बने रहे S.R. Study Solution के साथ।